हेलो नमस्कार दोस्तों मैं हुराके सर अब देख रहे हैं गो टू ऑनलाइन तो यह मेरा फ्रीज है काफी पुराना है लवग 15 साल पुराना फ्रीज है इसकी जाली तूट चुकी है और इसमें कोई वर्तन रखते हैं तो नीचे घर जाता है देख पा रहे होंगे आप इसकी जाली जो है काफी टूटी हुई है तो मैं इसको रिप्यर करने के लिए क्या करना आपको पाइप का टुकड़ा लेना है और जाली के बरावर काट लेना है फिर इसको लंबाई के समानतर भी इसको कट कर लेना है और इसको गैस पर थोड़ा घरम करके इसको हलका सा सीधा कर सीधा करने के बाद में फिरख एसको प्रेज की सायता से आप इसको फ्लैट कर सकते हैं बिलकulates नीचे समतल जगम रख करके और गरम प्रेश इस पर फिराए है तो ये बिलकुल सीधा हो जाएगा बिलकी और बिलकुल जो फरे जो फिरिज की जाली उस लेबन में नाप करके इसको काट लेना है तो मैंने फ्रीज की जाली की तरह इसको काट लिया है और देखिए पहले मैं इसमें जाली फसा रहा हूँ और जाली फसाने के बाद मैं और इसको मैं उफर से जो है फसा दोंगा उसे क्या होगा जिसमें कोई भी बरतन चोटा मोटा भरतन रखते हैं तो वो आसानी से रख जाएगा और उसमें गरने का जनलेट भी नहीं रहेगा और यह मजबूती भी आ जाएगी देखिए यह मैंने पाइप का जो है फ्लैट करके पाइप को इसमें रख दिया है इस तरह आप जाली को रेपियर कर सकते हैं जानकारी अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें थेंक्यू धन्यबाद